मैं यहाँ पे कब से बोल रहा हूँ, पढ़ा रहा हूँ और पता चल रहा है उधर से सेशन ही गायब है, उधर से सेशन ही गायब है। और मैं पढ़ा दिया दस मिनट। दोस्तों इधर मैं पढ़ा दिया और इधर से सेशन ही गायब है, सेशन ही नहीं चल रहा, मैं इधर पढ़ाए जा रहा हूँ, पढ़ाए जा रहा हूँ, पढ़ाए जा रहा हूँ। क्या बात है। तो भैया मैं फिर से बता देता हूँ कि आज जो है वीकली करंट अफेयर्स की क्लास 12 बजे होगी। वीकली साप्ताहिक करंट अफेयर्स का दूसरा पार्ट, क्योंकि फर्स्ट पार्ट भैया की बरसी की वजह से आधा ही हो पाया था, इस बार 10 बजे सुबह की जगह सुबह 6 बजे हम लोग ने किया था। बात समझ में आ रही है? तो इस बार जो है दोस्तों हम लोग जो है सुबह जो है छह बजे जो हम लोग ने किया था उसका सेकंड पार्ट आज दोपहर को 12 बजे होगा। तो इस बार आज का साप्ताहिक करंट अफेयर कब होगा? दोपहर को 12 बजे। जब banking की क्लास चलती है ना, तो banking की क्लास की जगह अब यही चलेगा, banking की क्लास की जगह यही चलेगा। तो दोस्तों मैं जो है उधर पढ़ा रहा, मैं इधर पढ़ाए जा रहा हूँ, पढ़ाए जा रहा हूँ और पता चला कि नीचे देख रहा हूँ तो देख रहा हूँ कि मैं तो दिख ही नहीं रहा हूँ, मैं तो लाइव ही नहीं हूँ, अभी भी थंबनेल ही दिख रहा है। हे भगवान, चलो कोई बात नहीं, फिर से शुरू करते हैं। Which ministry has organized Tiranga Utsav on celebrate 146th birth anniversary of Pingali Venkayya in New Delhi? किस मंत्रालय ने नई दिल्ली में पिंगली वेंकैया जी की 146वीं जयंती पर तिरंगा उत्सव का आयोजन किया है? दोस्तों मैं जो स्पेशल टॉपिक्स पढ़ाता हूँ बर्निंग इश्यूज, उसका एक अलग प्लेलिस्ट है जिसमें मैंने तिरंगे का हर नेशनल चिन्हों का सिंबल का पोस्टमार्टम किया था। तिरंगा थ्री टू टू के अनुपात में होता है। पिंगली वेंकैया जी ने इसको जो है डिजाइन किया था। अभी 22 जुलाई को इसको अपनाया गया था दोस्तों। इस समय भी हम लोगों ने तिरंगा उत्सव मनाया था। और अभी यहाँ पे 2 अगस्त को दोस्तों पिंगली वेंकैया जी का जो बर्थडे मनाया गया, इस पर भी दोस्तों ये मना रहे हैं। एक्चुअली में 15 अगस्त को भी तिरंगा उत्सव मनेगा। रोज तिरंगा डीपी में लगाने को कहा जा रहा है, हर घर तिरंगा फहराने को कहा जाएगा। 13 से 15 अगस्त के बीच में ये राष्ट्रव्यापी अभियान, तो इस समय तिरंगा तिरंगा ज्यादा हो रहा है, तो याद रखिएगा दोस्तों। तो यहाँ पे किस मिनिस्ट्री ने इसको किया है? कल्चर मिनिस्ट्री ने। इसके लिए दोस्तों इंडियन नेशनल फ्लैग कोड 2002 याद रखिएगा।
कानून में परिवर्तन किया है। इंडियन फ्लैग कोड 2002 में पर, जो परिवर्तन भी किया गया है, अमेंडमेंट किया गया है कि अब पॉलिस्टर के भी जो है कि दोस्तों चलेंगे, उस पर जीएसटी फ्री कर दिया गया। अब मशीन वाले भी तिरंगे चलेंगे और अब सूर्यास्त के बाद तिरंगा उतारना नहीं पड़ेगा, अब दिन रात तिरंगा फहरा सकते हैं, दिन रात तिरंगा फहरा सकते हैं दोस्तों। तो यहां पर एक वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाने की तैयारी है, इसके लिए कानून में भी परिवर्तन कर दिया गया है। इसमें दोस्तों 20 में जो अशोक चक्र होता है वो अशोक स्तंभ से लिया गया है, जो 24 तिलियां होती हैं। तो दोस्तों कल्चर मिनिस्ट्री के द्वारा जो है इसको जो है लॉन्च किया गया, मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर के द्वारा इसको लॉन्च किया गया, ठीक है। दोस्तों प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो के प्रधान महानिदेशक कौन है? प्रिंसिपल डायरेक्टर जनरल कौन है दोस्तों प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो के, पीआईबी के? तो दोस्तों ये सत्येंद्र प्रकाश जी को बनाया गया है। सत्येंद्र प्रकाश जी पीआईबी के नए हेड बनाए गए हैं। ओके, क्लियर है, याद रहेगा। दोस्तों हाल ही में किसने दिल्ली के नए पुलिस आयुक्त के रूप में कार्यभार संभाला है? Recently who has took charge as new police commissioner of Delhi. तो नए पुलिस कमिश्नर ऑफ दिल्ली दोस्तों संजय अरोड़ा जी को बनाया गया। संजय अरोड़ा जी को दिल्ली का पुलिस कमिश्नर बनाया गया। दोस्तों क्योंकि दिल्ली की जो पुलिस है वो डायरेक्ट केंद्र सरकार के अंतर्गत आती है, अरविंद केजरीवाल जी के अंतर्गत नहीं आती, इसलिए दिल्ली पुलिस कमिश्नर का एक अपना एक ऑरा होता है, रौला होता है, रुतबा होता है, ठीक है। दोस्तों हाल ही में म्यांमार की सैन्य सरकार ने आपातकाल को छह महीने के लिए बढ़ा दिया है। म्यांमार में सैन्य सरकार के प्रमुख कौन है? Recently Myanmar military government has extended emergency by six month. Who is the head of military government in Myanmar? तो दोस्तों म्यांमार में अभी जो है कि लोकतंत्र के डिमांड करने वाले सत्याग्रहियों को फांसी पे भी चढ़ा दिया था इस आदमी ने। रोहिंग्या मुसलमानों को दोस्तों अपने देश से मार के भगा दिया। इन्होंने आंग सान सूकी को जेल में डाल दिया, जो नोबेल पीस प्राइज विजेता थी, जो म्यांमार की प्रधानमंत्री थी। दोस्तों इनका नाम है मेन ओंग लेंग। ये म्यांमार की जो कैपिटल है नेपीता है और दोस्तों क्यात इसकी करेंसी है, क्यात इसकी करेंसी है। म्यांमार दोस्तों पहले भारत का हिस्सा था, जिसे हम बर्मा कहते थे, उसकी कैपिटल को हम लोग रंगून कहते थे। दोस्तों निम्नलिखित में से किसने कॉमनवेल्थ गेम्स में महिलाओं के जूडो में 48 केजी फाइनल में रजत पदक जीता है, यानी कि सिल्वर मेडल जीता है? तो उनका नाम है दोस्तों सुशीला देवी। क्या नाम है भैया? सुशीला देवी ने महिलाओं के जूडो में 48 केजी फाइनल में सिल्वर मेडल जीता है। यह कॉमनवेल्थ गेम में भारत का सातवां मेडल है।
दोस्तों recently who takes additional charge of Indo Tibetan border police, ITBP का अतिरिक्त प्रभार किसको मिल गया है? तो दोस्तों S L Thaosen, S L Thaosen, Sujao Lal Thaosen को आईटीबीपी का अतिरिक्त प्रभार मिल गया है, जो एसएसबी के भी हेड हैं। समस्त सी, आ, सीम, सशस्त्र सीमा बल के तो सुजॉय लाल थाउसेन अभी बने ही थे पिछले महीने, अब ये इंडो तिब्बतन बॉर्डर पुलिस के भी बन गए हैं, आईटीबीपी के भी हेड बन गए हैं। दोस्तों जुलाई 2022 में भारत के कोल स्टॉक में कितने मिलियन टन की वृद्धि देखी गई है? दोस्तों कोयला में संकट आया था कि कोयला खत्म हो रहा है देश का, लेकिन यहाँ पे दोस्तों पर्याप्त वृद्धि हो चुकी है, 29.5 मिलियन टन्स की वृद्धि देखी गई है। तो दोस्तों जब कोयला संकट होता है तो बिजली कटौती बहुत होती है, तो कोयला स्टॉक में इसका मतलब बिजली कम कटेगी। दोस्तों हाल ही में बांग्लादेश में भारत के नेक्स्ट हाई कमिश्नर के रूप में किसे अपॉइंट किया गया है? तो बांग्लादेश में भारत के नए उच्चायुक्त दोस्तों प्रणव कुमार वर्मा बने हैं। ठीक है दोस्तों, जब भी कॉमनवेल्थ नेशंस में एम्बेसडर भेजे जाते हैं तो उन्हें एम्बेसडर न कह के हाई कमिश्नर कहा जाता है, क्योंकि ब्रिटेन इसको अपना एक एक मुल्क मानता था इसलिए। दोस्तों निम्नलिखित में से किस मंत्रालय ने चाबहार दिवस मनाया है? चाबहार डे दोस्तों ये किसने मनाया है? तो पोर्ट शिपिंग और वाटरवे मिनिस्टर सर्बानंद सोनोवाल जी ने मनाया है दोस्तों चाबहार दिवस 3 अगस्त को, 3 अगस्त को दोस्तों ये मनाया गया है। चाबहार दोस्तों ईरान का, ईरान का एक पोर्ट है जो कि भारत और मध्य एशिया और यूरोप के बीच में एक रणनीतिक पोर्ट है। भारत को अगर रशिया जाना है तो बीच में जो है चाबहार पोर्ट पे वो अपने ईंधन और खाने पीने की चीजें और जो है एक हॉल्ट लेता है। और दोस्तों अफगानिस्तान में माल सप्लाई करने का भी इस समय चाबहार ही एक मेन जो है रास्ता है भारत का, क्योंकि पाकिस्तान का रास्ता तो बंद है। दोस्तों हाल ही में रसिक दवे का निधन हो गया, वह किस क्षेत्र से संबंधित थे? तो दोस्तों रसिक दवे जी का निधन हो गया दोस्तों, वह एक्टिंग करते थे। रसिक दवे जी आप देख सकते हैं बहुत बढ़िया एक्टर थे। इनकी फेस देख करके हम लोग को याद आ रहा है कि बचपन में हम लोग ने इनके बहुत सारे सीरियल्स देखे हैं। हिंदी और गुजराती फिल्मों और शो में दिखाई देने वाले अभिनेता रसिक दवे जी का लंबी बीमारी के बाद निधन हो गया, वह पैंसठ वर्ष के थे। दोस्तों हाल ही में अश्विनी वैष्णव ने भारत के किस राज्य में बड़ी सदरी मावली गेज परिवर्तित रेलखंड का उद्घाटन किया है? तो दोस्तों ये जो है रेल मंत्री हैं अश्विनी वैष्णव जी, और इन्होंने राजस्थान में जो है दोस्तों यहाँ पे बड़ी सदरी मावली गॉज कन्वर्टेड रेल सेक्शन का उद्घाटन किया है। ठीक है दोस्तों पिंगली वेंकैया कौन थे जिनकी जन्म शताब्दी दिल्ली में मनाई गई? तो पिंगली वेंकैया दोस्तों भारत के राष्ट्रीय ध्वज के डिजाइनर थे, जिनकी जो है यहाँ पर जन्म वो मनाया गया है, 146वीं जन्म तिथि मनाई गई है 2 अगस्त को, ठीक है। दोस्तों which point has been renamed as Gun Hill, किस बिंदु का नाम बदल के गन हिल कर दिया गया है? तो दोस्तों कारगिल में point five one four zero, point five one four zero Dras sector का महत्वपूर्ण पर्वत शिखर है दोस्तों, इसका नाम जो है गन हिल कर दिया गया। कारगिल युद्ध 26 जुलाई 1999 को दोस्तों हम लोग ऑपरेशन विजय दिवस के रूप में मनाते हैं। दोस्तों when did the earth breaks its shortest day record? दोस्तों पृथ्वी ने अपने सबसे छोटे दिन का रिकॉर्ड कब बनाया है? तो दोस्तों जो है ये कब बनाया है? तो दोस्तों ये 29 जुलाई को बनाया, लेकिन 29 जुलाई ईयर कौन सा है ये भी बहुत सोच के, 29 जुलाई 2022 को पृथ्वी ने अपना सबसे छोटा दिन का रिकॉर्ड तोड़ दिया। 29 जुलाई को नियमित 24 घंटे के समय से 1.59 मिली सेकेंड कम समय में पृथ्वी अपना पूरा रोटेशन पूरा कर लिया, अपना पूरा घूर्णन पूरा कर लिया दोस्तों। तो पृथ्वी पहले के वर्षों की तुलना में अब तेजी से घूम रही है, ठीक है। तो उसके पहले 19 जुलाई 2020 को सबसे छोटा दिन दर्ज किया गया था, अब जो 1.47 मिली सेकेंड पहले जो है उसने पूरा कर लिया था, आज दोस्तों 1.59 मिली सेकेंड पहले कर लिया। तो 29 जुलाई वो दिन है दोस्तों जिस दिन हम लोग टाइगर्स डे मनाते हैं, है ना। 29 जुलाई को ही तो टाइगर्स डे मनाते हैं, क्यों दोस्तों? World most durable hydrogen fuel cell has been developed by scientist from which universities? तो दोस्तों Hong Kong University of Science and Technology ने विश्व का सबसे अफोर्डेबल हाइड्रोजन फ्यूल सेल को जो है डेवलप किया है, ठीक है, क्लियर है, याद रहेगा। दोस्तों अंचिता सूली जी ने किस कैटेगरी में कॉमनवेल्थ गेम में भारत का तीसरा गोल्ड ला करके भारत के लिए गौरव बढ़ाया है? तो दोस्तों शुरू में वेट लिफ्टिंग वाले ही होते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर 73 केजी में अंचिता ने यहाँ पे गोल्ड मेडल ला दिया है भाई साहब, बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। तो दोस्तों इन्होंने कुल 313 केजी वजन उठाया है। पहली बार वाले में 143 केजी, फिर उसके बाद 170 केजी। दोस्तों जेरेमी लाल रिननुंगा ने भी 67 केजी में गोल्ड लाया है दोस्तों, और मीराबाई चानू ने भी दोस्तों गोल्ड लाया है 49 केजी में। तो दोस्तों 49 केजी में मीराबाई चानू गोल्ड लाई है। ये केजी का मतलब उनका खुद का वजन है और ये वजन है ये कि जितना उन्होंने उठाया है, ठीक है। तो जैसे ये 47 केजी कैटेगरी में इन्होंने लाया है अंचिता ने, तो ये दोस्तों जो है उनका वजन है, ठीक है। 67 केजी में जेरेमी ने, ये जेरेमी ने 67 केजी में, ठीक है, और अंचिता ने 73 केजी में, जेरेमी ने 67 में। अच्छा ये वजन में क्यों पढ़ा रहा हूं, क्योंकि भाई क्वेश्चन पूछा गया है एग्जाम में टोक्यो ओलंपिक में लवलीना बोर्गोहेन ने कितने वजन कैटेगरी में गोल्ड जीता था, अरे वो जीता था, ब्रॉन्ज जीता था। दोस्तों the craft village scheme is an initiative of which union ministry? Craft village scheme किस मंत्रालय की पहल है? तो दोस्तों यहां पर टेक्सटाइल मिनिस्ट्री की पहल। एक लॉन बॉल में भी महिलाओं ने दोस्तों जो है कि जीत लिया। ऐसे ही जो है कि जंगलों की लड़कियों ने दोस्तों जाकर के हिस्सा लिया और कॉमनवेल्थ में गोल्ड गोल्ड जीत गई लॉन बॉल में। दो दोस्तों टेक्सटाइल मिनिस्ट्री ने दोस्तों यानी पीयूष गोयल जी ने क्राफ्ट विलेज स्कीम को शुरू किया है। क्राफ्ट विलेज स्कीम को क्या किया है, शुरू किया है, ठीक है, क्लियर है। इस योजना के तहत आठ शिल्प गांवों का चयन किया गया है। तिरुपति, वडास गुजरात, नैनी उत्तर प्रदेश, रघुराजपुर उड़ीसा, अनेंगुडी कर्नाटक, महाबलीपुरम तमिलनाडु और ताजगंज उत्तर प्रदेश और आमेर राजस्थान। ठीक है, क्लियर है, याद रहेगा। दोस्तों खबरों में रहा चाबहार पोर्ट किस देश में स्थित है? Chabahar port which was seen in the news is located in which country? तो खबरों में रहा चाबहार पोर्ट दोस्तों ये कहाँ स्थित है? ये ईरान में स्थित है। कहाँ स्थित है? ये दोस्तों ईरान में स्थित है। ओके, क्लियर है, याद रहेगा। चलिए बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। देखिए आपको देखिए तो यहां से मुंबई से जब शिप जाती है तो यहां पे दोस्तों चाबहार पोर्ट है, यहां पे चाइना और पाकिस्तान वाला ग्वादर पोर्ट है, और यहां पे दोस्तों भारत, ईरान, अफगानिस्तान ने मिलकर के चाबहार पोर्ट। अफगानिस्तान में कोई सामान जाना होता है तो इसी रास्ते से जाता है। पाकिस्तान अपना रास्ता तो बंद कर दिया, लेकिन अभी तालिबान को मदद करने के लिए गेहूं जो है इसी रास्ते से गया था, गेहूं इसी रास्ते से गया था, क्योंकि भाई भारत ने कहा तालिबान से कि भैया बोलो पाकिस्तान से कि रास्ता दे, अब पाकिस्तान तालिबान की बात मना करेगा तो बुरा हो जाएगा, तो भारत की इस चाल में पाकिस्तान फंस गया था और भारत भारत को उसने रास्ता दिया अफगानिस्तान जाने का।
तो पूरी ट्रकें गई और उस पर पूरा लिखा था गिफ्ट फ्रॉम इंडिया, पूरे ट्रक पे लिखा हुआ था दोस्तों। दोस्तों ईरान की कैपिटल तेहरान है और करेंसी है रियाल, करेंसी है रियाल। दोस्तों भारत ओमान संयुक्त सैन्य अभ्यास अल नज़ाह का स्थल कौन सा राज्य है? Which state is the venue of the India Oman joint military drill Al Najah? तो अल नज़ा दोस्तों भारत और ओमान के बीच में हुआ है और इसका जो इस बार की जो जगह रही है वो राजस्थान रही है। राजस्थान में पिछली बार तो वहीं थी ओमान के मस्कट में, इस बार दोस्तों इंडिया में हुआ है और इंडिया में हुआ है दोस्तों राजस्थान में, ठीक है। तेरह दिन का ये ज्वाइंट मिलिट्री एक्सरसाइज है जिसका फोर्थ एडिशन है। कौन सा एडिशन है? फोर्थ एडिशन है दोस्तों, ठीक है। क्लियर है, याद रहेगा। चलिए वेरी गुड, बहुत बढ़िया। सोनल कह रही है सब लोग लाइक कर दो यार, एक बार यार लाइक कर दो, सब लोग शेयर कर दो, गुरु दक्षिणा दे दिया करो भाई साहब, तभी मजा आता है पढ़ने का। और गुरु दक्षिणा में पीयूष सर तुमसे सोना चांदी नहीं मांगते, शेयर मांगते हैं कि जितनी जगह तक पहुंचा सकते हो इस चैनल को। भाई ये चैनल अभी अभी मैंने शुरू किया है, इसको तुम लोग जितना ज्यादा से ज्यादा लोगों से सब्सक्राइब करवाओ, अपने घर में सारे मोबाइल से कर डालो, अपने दोस्तों के मोबाइल से। भाई कोई मोबाइल देखो नया, क्या रुको यार एक बार दे दो दो मिनट के लिए, यूट्यूब पे GA by Piyush sir को खटाक से सब्सक्राइब कर दो। तो भाई साहब अब तुम्हारे ही हवाले वतन साथियों हैं, तुम जितना सपोर्ट करोगे उतना हम लोग आगे बढ़ते चले जाएंगे दोस्तों। और ये रथ अगर रुक गया एग्जाम के बीच में तो बहुत दिक्कत होगी, इसलिए हम सबको मिलकर के इसको आगे बढ़ाना होगा। केंद्रीय मंत्री अश्विनी वैष्णव ने हाल ही में नई दिल्ली दिल्ली में आठ साल की माई जीओवी समारोह में युवा 2022 के लिए जम, जो है एक जिम्मेदार एआई कार्यक्रम, responsible AI for youth, responsible AI मतलब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस फॉर यूथ जो है दोस्तों यहाँ पे कार्यक्रम शुरू किया है। तो दोस्तों ये अश्विनी वैष्णव जी ने शुरू किया है क्योंकि ये माइटी मिनिस्टर हैं, ministry of electronic and information technology minister हैं, ये कम्युनिकेशन मिनिस्टर भी हैं और ये रेलवे मिनिस्टर भी हैं। तो दोस्तों ये इंटेल इंडिया ने शुरू किया है, ठीक है। यह जो है रिस्पॉन्सिबल एआई फॉर यूथ वाला प्रोग्राम है, नेशनल ई गवर्नेंस डिवीजन और इंटेल की मदद से शुरू किया गया है, ठीक है। तो माई जीओवी को आठ साल हो गए, उसी को ये लोग सेलिब्रेट कर रहे हैं। नई दिल्ली में दोस्तों पूरे दिन भर चलने वाले कार्यक्रम का आयोजन किया गया। यह कार्यक्रम पूरे भारत में कक्षा आठ से बारह में पढ़ने वाले सभी स्कूलों छात्रों के लिए खुला रहेगा।
माई जीओवी को 26 जुलाई 2014 को प्रधानमंत्री मोदी जी के द्वारा लॉन्च किया गया था। माई जीओवी को, ये डिजिटल भारत का एक बहुत बड़ी जो है पहल थी। दोस्तों न्यू एजुकेशन पॉलिसी 2020 की दूसरी वर्षगांठ के उपलक्ष्य में केंद्रीय मंत्री अमित शाह द्वारा हाल ही में शुरू किए गए क्या इनिशिएटिव हैं, उनमें से कौन सा गलत है? तो खैर सही वाला पढ़ते हैं। नेशनल एजुकेशन पॉलिसी ने दोस्तों नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 1986 को रिप्लेस किया था दोस्तों, जिसके हेड थे इसरो के पूर्व हेड कस्तूरी, क्या नाम था उनका, के कस्तूरी रंगन, के कस्तूरी रंगन। दोस्तों इसके बाद नेशनल एजुकेशन पॉलिसी में टेन प्लस टू की जगह क्या आ गया, five plus three plus three plus four, यानी यहां तक इंटर तक की पढ़ाई होगी, जिसमें तीन लैंग्वेजेस मैंडेटरी किए गए, दो नेटिव लैंग्वेज, एक विदेशी लैंग्वेज। विदेशी लैंग्वेज में मंदारिन नहीं है। ग्रेजुएशन में कभी भी आओ कभी भी जाओ, पहले साल आओ तो दोस्तों जो है सर्टिफिकेट लेके जाओ, दूसरे साल आओ तो डिप्लोमा लेके जाओ, और तीसरे साल अगर कंप्लीट कर लिए तो डिग्री लेके जाओ, और चौथे साल में रिसर्च विद डिग्री। इस तरीके की फ्लेक्सिबिलिटी वाली चीज़ें, साइंस और कॉमर्स और ये सब स्ट्रीम खत्म करके मेजर माइनर कर दिया कि अगर मान लो पापा के और मामा जी या चाचा जी के कहने से मैथ ले लिए हो और तुम्हारी पसंद जो है हिस्ट्री है, तो माइनर में हिस्ट्री भी पढ़ सकते हो, अब माइनर में कॉमर्स भी पढ़ सकते हो, और आगे चल के चाचा जी मामा जी को बेवकूफ़ बना के चार्टर्ड अकाउंटेंट भी बन सकते हो, हिस्ट्री पढ़ के आईएएस भी बन सकते हो। तो दोस्तों जो है यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें प्रैक्टिकली की गई हैं। अब इसकी सेकेंड वर्षगांठ मनाई गई है दोस्तों। India knowledge system I K S M I C programme को स्टेब्लिश किया गया है टेक्नोलॉजी डिमॉन्स्ट्रेशन के लिए। अमित शाह जी ने इन सब चीज़ों का उद्घाटन किया है। 75 भारतीय गेम्स दोस्तों शुरू किए गए हैं स्कूलों में, 75 भारतीय गेम्स शुरू किए गए हैं टू प्रमोट भारतीय Indian games to children and connection with the culture of Bharat. दोस्तों कलाशाला इनिशिएटिव को शुरू किया गया है 750 स्कूलों में। अच्छा यहाँ पे एक चीज देखो, 750 स्कूल, 75, ये सब क्या है? आजादी के अमृत महोत्सव है। ये सब क्या है? आजादी का अमृत महोत्सव है। दोस्तों शुरू का जो ये 5 है ये किस क्लास तक है, यह फटाफट बताइए। शुरू का ये जो 5 है ये किस क्लास तक है? आप लोग को भी कुछ काम दे दें दोस्तों। इसके बाद गवर्नमेंट ने नई इनिशिएटिव लॉन्च किया है स्किल डेवलपमेंट के लिए, स्किल हब। स्किल हब दोस्तों स्किल डेवलपमेंट के लिए किया है अंडर the प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन योजना। तो यही तो गलत हो गया, श्रम योगी मानधन योजना नहीं, वो तो Kushal Bharat skill development India के तहत होगा। श्रम योगी मानधन योजना तो 3000 रुपए पेंशन देने की योजना है मजदूरों को, ठीक है, क्लियर है, याद रहेगा।
नेशनल एजुकेशन पॉलिसी कर्नाटक ने सबसे पहले अनाउंस किया था। उत्तराखंड ने प्री प्राइमरी लेवल पे बाल वाटिका नाम से इसको शुरू किया है। ठीक है, क्लियर है, याद रहेगा। तो शुरू का जो फाइव है वो क्लास टू तक है, तो बिल्कुल यहाँ पे सही कहा जा रहा है पतिराम, पार्था और रानी के द्वारा। नर्सरी, एलकेजी, यूकेजी, क्लास वन और टू, तो ये टू तक है। मैंने इतना बार तुम लोग को रटा दिया है कि अब तुम लोग एकदम सही हो गए हो, एकदम सही हो गए हो। ठीक है, ये 90 पेज का दोस्तों ये नेशनल एजुकेशन पॉलिसी जो एक बुक नहीं है, एक लाइब्रेरी है अपने आप में, ऐसा अमित शाह ने इसके दूसरी एनिवर्सरी पर कहा है इवेंट में। ठीक है, भारतीय ज्ञान प्रणाली इसको शुरू किया गया है। मैं देख रहा हूं कि कोई और चीज तो नहीं शुरू किया है इन्होंने। 29 जुलाई 2020 को नेशनल एजुकेशन पॉलिसी आई थी। यह एडिशनल में ये जानकारी ले लें। एडिशनल इंफॉर्मेशन हम इसीलिए लाते हैं कि कभी कुछ एग्जाम में अगर पूछ लिया तो याद रखिए। विद्या अमृत पोर्टल की यहाँ पे बात की जा रही है, was launch to scale up the micro improvement taking places in the school education in different part of the India. A digital project is being enabled, Vidya Amrit portal. ठीक है, एक ये चीज हो गया, और तो कुछ नहीं है यहाँ पे। बाकी इंडिया नॉलेज सिस्टम को जो है भारतीय ज्ञान प्रणाली को भी यहाँ पे स्टेब्लिश किया गया है। दोस्तों उस संस्थान का नाम बताइए जिसे हाल ही में प्रमुख टेक्नोलॉजी में सेल्फ डिपेंडेंट बनने के लिए भारतीय नौसेना के साथ टाई अप किया है। तो दोस्तों जो है इंडियन नेवी के साथ टाई अप आईआईएससी बेंगलुरु का हुआ है to boost self reliance in the key technology. तो दोस्तों आईआईएससी बेंगलोर भारत का बेस्ट इंस्टीट्यूट माना जाता है दोस्तों रिसर्च एंड डेवलपमेंट में, और इसी की वजह से साइंस कैपिटल ऑफ इंडिया हम बेंगलुरु को कहते हैं। साइंस कैपिटल ऑफ इंडिया हम किसको कहते हैं मेरे भाई? बेंगलुरु को कहते हैं। इंडियन नेवी के साथ टाई अप हुआ है दोस्तों। इंडियन नेवी 26 जनवरी 1950 को आया, लेकिन दोस्तों ये अपना नेवी डे 4 दिसंबर को मनाता है, क्योंकि 4 दिसंबर 1971 को इसने इसके मिसाइल स्क्वाड्रन ने, किलर स्क्वाड्रन ने कराची पोर्ट को पूरी तरीके से तबाह कर दिया था, उनके सारे समुद्री जहाजों को दबा, डुबा दिया था। हेडक्वार्टर इसकी नई दिल्ली में है। आर हरि कुमार इसके नेवी चीफ है दोस्तों। इंडियन नेवी को भी आईएनएस विक्रांत सौंपा गया है, जो आईएनएस विक्रांत भारत का पहला स्वदेशी इंडियन एयरक्राफ्ट करियर है, इंडिजीनियस इंडियन एयरक्राफ्ट करियर है।
दोस्तों जो बीस हजार करोड़ की लागत से बनाया गया है, जिसे कोचीन शिपयार्ड ने बनाया है, कोचीन शिपयार्ड ने बनाया है। दोस्तों प्रधानमंत्री वय वंदना योजना ने 21 जुलाई को 5 साल पूरे कर लिए। वय वंदना योजना दोस्तों किस मिनिस्ट्री के द्वारा चलाई गई थी? वय वंदना योजना दोस्तों जो है 10 साल के लिए पेंशन की व्यवस्था है, जिसे एलआईसी के द्वारा शुरू किया गया था, जिसमें दोस्तों अगर आप डेढ़ लाख रुपए इमीडिएट देते हैं तो आपको एक हजार रुपए की पेंशन, और अगर आप साढ़े सात लाख रुपए देते हैं तो आपको पाँच हजार रुपए की पेंशन, और अगर आप पंद्रह लाख रुपए देते हैं तो आपको दस हजार रुपए की पेंशन तुरंत से मिलने लगती है। तो दोस्तों अभी ये क्वेश्चन तेईस जुलाई को आईडीबीआई के असिस्टेंट मैनेजर में पूछा था कि पेंशन कितने साल तक मिलेगी, तो दस साल तक मिलेगी। दस साल की ये योजना है, इमीडिएट पेंशन देने की योजना है। जो रिटायर होते हैं उनके पास एकमुश्त पैसे तो होते हैं, उन्हें पेंशन चाहिए होता है, तो दोस्तों पंद्रह लाख रुपए जमा करो और दस हजार रुपए पेंशन पाओ। तो दोस्तों ये जो है वय वंदना योजना वित्त मंत्रालय के द्वारा चलाया गया योजना है, जिसे एलआईसी रन करती है। एलआईसी जो है दोस्तों रन करती है। बात समझ में आ रही है? तो दोस्तों पांच साल इसको पूरे हो गए हैं, दो हज़ार सत्रह में ये लॉन्च हुआ था, ठीक है, क्लियर है, याद रहेगा। तो दोस्तों जो पहले हम लोग डेढ़ लाख रुपए देते थे एक हजार रुपए पर मंथ पेंशन के लिए, अब उसकी रेट भी बढ़ा दिया गया है, एक लाख बासठ हजार एक सौ बासठ रुपए कर दिया गया है अगर आपको एक हजार रुपए पर मंथ या बारह हजार रुपए पर ईयर चाहिए तो। दोस्तों प्रीमियम सबके बढ़ाए गए हैं। प्रधानमंत्री जीवन ज्योति योजना का भी प्रीमियम तीन सौ तीस रुपए से चार सौ छत्तीस रुपए किया गया है। दोस्तों प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना में भी प्रीमियम को बारह रुपए से बढ़ा के बीस रुपए किया गया है। तो यहां भी प्रीमियम कॉस्ट को बढ़ा दिया गया है दोस्तों, याद रखिएगा। यानी कि अब अगर हमें दस हजार रुपए पर मंथ चाहिए तो करीब सोलह लाख इक्कीस हजार रुपए दोस्तों देना होगा, छह सौ बीस रुपए, ठीक है, क्लियर है, याद रहेगा। पहले पंद्रह लाख रुपए देने पे खटाक से मिल जाता था। दोस्तों उस संगठन का नाम बताइए जिसने हाल ही में एक ऐसे प्रस्ताव को अपनाया है जिसमें स्वच्छता, स्वस्थता और टिकाऊ पर्यावरण के राइट्स को मानवाधिकार के रूप में मान्यता दे दी गई है। Name the organisation that recently adopted a resolution that recognized the right to clean, healthy and sustainable environment as a human right. तो दोस्तों यहां पर जो है यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली ने इस जो है रिजोल्यूशन को अपनाया है, अडॉप्ट किया है। यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली के हेड हैं अब्दुल्ला शाहिद। कौन है भैया? अब्दुल्ला शाहिद हैं, जो मालदीव के विदेश मंत्री हैं, और इन्होंने दोस्तों नागराज नायडू को अपना कैबिनेट चीफ बनाया था। तो नागराज नायडू इसमें यूनाइटेड नेशन ब्यूरोक्रेसी के हेड हैं। ओके, क्लियर है, याद रहेगा।
इसका भी हेडक्वार्टर दोस्तों आपका न्यूयॉर्क में ही है। दोस्तों ब्लूमबर्ग बिलियनियर इंडेक्स में सावित्री जिंदल एशिया की सबसे अमीर महिला बन गई हैं ब्लूमबर्ग के अनुसार। इन्होंने किसको पीछे कर दिया है दोस्तों? तो इन्होंने चाइना की यांग हुई यान को पीछे कर दिया है। कुछ तो चाइना की इस कंपनी की भी गलती होगी कि उसने उसका शेयर डाउन हुआ होगा और कुछ सावित्री जिंदल का अप हुआ होगा। तो सावित्री जिंदल 11.3 अरब डॉलर की संपत्ति है और भारत की सबसे अमीर महिला है। भारत में लगभग 1.4 अरब की दसवीं सबसे अमीर व्यक्ति हैं। दोस्तों ये ब्लूमबर्ग के अनुसार है, लेकिन आपको बताना है कि अभी एक रिपोर्ट आई थी वो किसके अनुसार है, जिसमें कि शिव नादर मल्होत्रा, शिव नादर की रोशनी नादर मल्होत्रा जो है, रोशनी नादर मल्होत्रा भारत की सबसे अमीर महिला चुनी गई हैं, जिसमें दूसरे नंबर पे फाल्गुनी नायर हैं। दोस्तों एचसीएल की रोशनी नादर पहले नंबर पे, नायिका की आ, फाल्गुनी नायर दूसरे नंबर पे। तो रोशनी नादर और शिव नायर, क्या बात है, नाम भी मिल रहा है। सावित्री जिंदल के बेटे नवीन जिंदल ने ही भारत में तिरंगे को फहराने का अधिकार जीता था, कानून बना था, जिसकी वजह से इंडियन फ्लैग कोड 2002, इन्होंने कुरुक्षेत्र में सबसे बड़ा तिरंगा फहराया था। ये अमेरिका से जब पढ़ के आए थे तो पता चला कि भारत में तिरंगा ही नहीं फहरा सकते आप लोग। दोस्तों ये कौन से देश के ड्राइवर हैं सेबेस्टियन वेटेल, जिन्होंने दोस्तों रिटायरमेंट ले लिया है। सेबेस्टियन वेटेल जो है दोस्तों वो जर्मन ड्राइवर हैं जिन्होंने रिटायरमेंट ले लिया है। Formula one racer, formula one racer हैं दोस्तों, ये जो है इन्होंने रिटायरमेंट ले लिया है। दोस्तों टाटा पावर और ईला फाउंडेशन ने हाल ही में अपनी चौथी book amphibian of the northern western Ghats का विमोचन किया है, रिलीज किया है। इसके ऑथर कौन है दोस्तों, इसके लेखक कौन है? तो सतीश पांडे इसके लेखक है। सतीश पांडे दोस्तों इसके लेखक हैं, हमें याद रखना होगा। ओके, क्लियर है। यह पुस्तक गुजरात, दीव, दमन, दादर नगर हवेली, महाराष्ट्र और गोवा में दोस्तों बावन प्रजातियों का एक फोटोग्राफिक गाइड है, जो महाराष्ट्र के पश्चिमी घाटों की समृद्ध जैव विविधता पर प्रकाश डालती है। टाटा पावर और ईला फाउंडेशन की मदद से दोस्तों इस सीरीज को शुरू किया गया। दोस्तों उस राज्य सरकार का नाम बताइए जिसने हाल ही में नीति आयोग और रीच टू रीच संगठन के साथ स्कूल एजुकेशन ट्रांसफॉर्मेशन के लिए एक तीनों पक्ष का समझौता एग्रीमेंट किया है।
दोस्तों तो यहाँ तीसरा पक्ष है अरुणाचल प्रदेश। तो दोस्तों नीति आयोग, रीच टू रीच संगठन अरुणाचल प्रदेश में दोस्तों स्कूल एजुकेशन का ट्रांसफॉर्मेशन करेंगे मिलकर के। नीति आयोग के सीईओ दोस्तों परमेश्वरन अय्यर हैं और इसके वाइस प्रेसिडेंट हैं सुमन के बेरी। दोस्तों हाल ही में किस राज्य ने महिलाओं के प्रवास और तस्करी को रोकने के लिए महाराष्ट्र के साथ टाई अप किया है? तो दोस्तों महाराष्ट्र से जो है महिलाएं जो है ह्यूमन ट्रैफिकिंग होती है और वेस्ट बंगाल के रास्ते जो है बांग्लादेश निकल जाती हैं। तो दोस्तों ये जो ह्यूमन ट्रैफिकिंग होती है इसके लिए वेस्ट बंगाल और महाराष्ट्र के बीच में आपस में दोस्तों एक एग्रीमेंट हुआ है, ठीक है। बांग्लादेश, नेपाल, भूटान और अन्य राज्यों के साथ अपनी झरझरा अंतर्राष्ट्रीय सीमाओं के कारण वेस्ट बंगाल तस्करी के लिए अति संवेदनशील है, तस्करी के लिए अति संवेदनशील है। दोस्तों भारत की अब तक की सबसे बड़ी स्पेक्ट्रम नीलामी टेलीफोन और इंटरनेट डेटा सिग्नल है। दोस्तों कितने गीगाहर्ट्ज का 5G airwave के साथ दोस्तों ये डील हुआ है? 4.3 लाख करोड़ की डील है दोस्तों, 4,30,000 करोड़ की 5G deal है दोस्तों। भारत में 5G जो है मिलेगा। और दोस्तों आपको बताना है कि इस डील को किसने जीता है। 72 गीगाहर्ट्ज की डील है दोस्तों, जिसमें बहुत सारे लोगों ने हिस्सा लिया था, बहुत सारी कंपनियों ने हिस्सा लिया था, अदानी अंबानी ने भी हिस्सा लिया था। आपको बताना है कि दोस्तों इसमें किसने जो है बाजी मारी है। तो दोस्तों ये India's biggest ever auction of spectrum that carries telephone and internet data signal began on 26 July with a total of 72 gigahertz of 5G airwaves worth rupees 4.3 lakh crore on offer. तो दोस्तों यहाँ 4,30,000 करोड़ का 5G airwave जो है, billionaire Mukesh Ambani, Reliance Jio, Sunil Mittal led Bharti Airtel, Vodafone Idea, Birla led and the unit of billionaire Gautam Adani's flagship Adani Enterprises are in the race to bid the 5G spectrum. 5G spectrum जो अभी आप 4G use कर रहे हैं उससे 10 गुना ज्यादा होगा दोस्तों, और वो अब भारत में शुरू हो रहा है। इसके लिए स्पेक्ट्रम की नीलामी हो गई है। किसने जीता है ये आपका होमवर्क क्वेश्चन है, ये आपको बताना है। National Small Industries Corporation signed an MOU with which company to set up the Center of Excellence for MSME sector? तो दोस्तों स्मॉल इंडस्ट्रीज कॉर्पोरेशन ने एमएसएमई में सेंटर ऑफ एक्सीलेंस सेटअप करने के लिए अभी एलजी इलेक्ट्रॉनिक के साथ टाई अप किया है। किसके साथ टाई अप किया है मेरे दोस्त? एलजी इलेक्ट्रॉनिक के साथ टाई अप किया है, ठीक है, एलजी इलेक्ट्रॉनिक के साथ टाई अप किया है।
दोस्तों किस केंद्रीय मंत्री ने नई दिल्ली में एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर फंड अवार्ड दिया है? एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर फंड अवार्ड दोस्तों किसने दिया है? नरेंद्र सिंह तोमर जी ने दिया है। नरेंद्र सिंह तोमर जी एग्रीकल्चर मिनिस्टर हैं, भिंड मुरैना से आते हैं। दोस्तों माइलेट्स क्यूलिनरी कार्निवाल पोषक अनाज पाक उत्सव भी इन्होंने 29 से 31 जुलाई तक दिल्ली हाट आईएनए में दोस्तों लगाया है। दोस्तों माइलेट्स ईयर जो है यूनाइटेड नेशन 2023 में मनाने वाला है। 2023 में माइलेट्स ईयर बाजरे का वर्ष होगा दोस्तों। ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जाएगा 2023। दोस्तों बीसीसीआई द्वारा आयोजित सभी अंतर्राष्ट्रीय और डोमेस्टिक क्रिकेट मैचों में अब टाइटल स्पॉन्सर दोस्तों कौन हो गया है? पेटीएम की जगह। पेटीएम पेमेंट नहीं कर रहा था तो बीसीसीआई ने अब मास्टर कार्ड को दोस्तों अपना टाइटल स्पॉन्सर बना लिया है। बीसीसीआई के हेड सौरभ गांगुली हैं। बीसीसीआई में फर्स्ट सी क्रिकेट नहीं है, कंट्रोल है, ये कई लोग ध्यान नहीं देते हैं और केबीसी में पूछ लेता है तो फिर दस हजार रुपये हार जाते हैं। तो दोस्तों जो है यहाँ पे हिंदी में भले हम भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड कहते हैं, लेकिन इंग्लिश में board of control for cricket in India कहते हैं, जिसके सेक्रेटरी जय शाह जी हैं। मुंबई इसका हेडक्वार्टर है बीसीसीआई का। बीसीसीआई के हेड सौरभ गांगुली को भी ब्रिटेन ब्रिटिश पार्लियामेंट में सम्मानित किया गया है। ब्रिटिश पार्लियामेंट में सम्मानित किया गया है। इंग्लैंड में दोस्तों सुनील गावस्कर जी के नाम से एक स्टेडियम भी बनाया गया है, उसका नाम रखा गया है, मतलब उस स्टेडियम का नाम बताइए आप लोग फटाफट से। दोस्तों मास्टर कार्ड जो अमेरिका की कंपनी है, जिसके हेड हुआ करते थे आ, अजय पाल सिंह बंगा, उसकी जगह हेड हो गए हैं माइकल माइबाश। दोस्तों किस आईआईटी ने नीलेकणी सेंटर लॉन्च किया है? नीलेकणी सेंटर लॉन्च किया है दोस्तों artificial intelligence for Bharat, Nile Nilekani centre at AI for Bharat to promote Indian language technology. Indian language technology को दोस्तों आगे बढ़ाने के लिए, इंडियन लैंग्वेज टेक्नोलॉजी को आगे बढ़ाने के लिए दोस्तों आईआईटी मद्रास में जो है ये शुरू। आईआईटी मद्रास भारत का बेस्ट इंजीनियरिंग और बेस्ट इंस्टीट्यूट माना जाता है दोस्तों, बेस्ट इंस्टीट्यूट माना जाता है। नंदन नीलेकणी साहब दोस्तों इंफोसिस के को फाउंडर भी थे। नंदन नीलेकणी साहब दोस्तों आपके आधार कार्ड के जनक माने जाते हैं, यूआईडीएआई के सबसे पहले हेड थे। तो नंदन नीलेकणी साहब की तो बात ही अलग है, ठीक है। इन्होंने ही डिजिटल पेमेंट कमेटी आरबीआई की बनी थी जिसको हेड किया था। इन्हीं नंदन नीलेकणी कहने के, के कहने पर दोस्तों आरटीजीएस और एनईएफटी को फ्री ऑफ कॉस्ट कर दिया गया था, 24/7 कर दिया गया था। ये वही नंदन नीलेकणी है, ठीक है, क्लियर है, याद रहेगा।
दोस्तों पंजाब का खेल विभाग पंजाब खेल मेला आयोजित करने जा रहा है। कितने खेल आयोजन होंगे इसमें? तो दोस्तों 30 खेल आयोजन होंगे पंजाब खेल मेला में, ठीक है। देखिए यहाँ दूसरा ही खेल चल रहा है फोटो में। तो दोस्तों यहाँ ड्रग्स व्रग्स का भी काम बहुत होता है, तो यहाँ पे जो युवाओं को सही दिशा में लाने की बहुत ज़रूरत है। तो दोस्तों निम्नलिखित में से किस राज्य ने 1545 सरकारी प्राथमिक विद्यालयों में मुख्यमंत्री नाश्ता योजना के पहले चरण को लागू करने का आदेश जारी किया है? तो दोस्तों यहाँ तमिलनाडु में जो है नाश्ता योजना के पहले चरण को लागू करने का आदेश जारी किया गया है, ठीक है। बात समझ में आ गई, क्लियर बात समझ में आ गई। चलिए बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। तो दोस्तों यहाँ सब्जियों के साथ सांबर के साथ डेढ़ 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 सौ ग्राम से पाँच सौ ग्राम नाश्ता उपलब्ध कराया जाएगा। दो दिन नाश्ता बाजरे से बनेगा। तो दोस्तों मिड डे मील के साथ साथ ब्रेकफास्ट स्कीम भी तमिलनाडु ने शुरू कर दी है। इसकी कॉस्टिंग 33.56 करोड़ होगी। एक लाख चौदह हजार बच्चों को दोस्तों क्लास एक से पाँच तक के बच्चों को ये व्यवस्था दी जाएगी। दोस्तों मिड डे मील का नाम पीएम पोषण अभियान रख दिया गया है। दोस्तों which union minister has inaugurated the first all India district legal services authority meet in New Delhi? किस केंद्रीय मंत्री ने नई दिल्ली में पहली अखिल भारतीय जिला कानूनी सेवा प्राधिकरण डीएलएसए बैठक का उद्घाटन किया है? <clears throat> तो ये नरेंद्र मोदी जी ने किया है। किसने किया भैया? नरेंद्र मोदी जी ने किया है। अब यहाँ पे देख सकते हैं एनवी रमन्ना जी भी हैं जो भारत के चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया है। देश में दोस्तों कितनी डिस्ट्रिक्ट लीगल ये सेवाएं हैं? तो 676 डीएलएसए हैं, six seventy six district legal service authorities हैं दोस्तों, ठीक है। तो इनकी मीट नई दिल्ली में हुई है। आरबीआई ने दोस्तों कार्ड टोकनाइजेशन सिस्टम की समय सीमा क्या निर्धारित की है? तो दोस्तों 1 अक्टूबर 2022 की है। लास्ट डेट क्या रखा होगा? 30 सितंबर। 1 अक्टूबर से दोस्तों अगले फाइनेंशियल ईयर का पहला दिन शुरू हो जाता है, ठीक है, क्लियर है। तो कार्ड ऑन फाइल टोकनाइजेशन को अब जो है 1 अक्टूबर से जो है एकदम लागू ही कर दिया जाएगा। No entity in the card transaction chain other than card issuer and card network shall store COF data, the central bank notified two interim measures. दोस्तों किस कंपनी को आरबीआई से एनबीएफसी के रूप में संचालन शुरू करने की मंजूरी मिल गई है? तो पिरामल इंटरप्राइजेस को मिल गई। दोस्तों पिरामल इंटरप्राइजेस ने ही दीवान हाउसिंग फाइनेंस को खरीदा था। पिरामल की फार्मा कंपनी को अलग कर दिया है और फाइनेंशियल कंपनी को पिरामल ने अलग कर दिया है। अजय पिरामल दोस्तों यही पिरामल ग्रुप के हैं जिन ईशा अंबानी की शादी हुई है मुकेश अंबानी की लड़की से। अभी अजय पिरामल को एलिजाबेथ जी ने अवार्ड दिया था ब्रिटेन का, भारत यूके बिजनेस को आगे बढ़ाने के लिए, ठीक है।
देखो कितना बढ़िया बढ़िया जानकारी हम तुम लोग को दे दिए। Who has received the Indian Council for Cultural Relation Distinguished Indologist Award for 2021? 2021 के लिए भारतीय सांस्कृतिक संबंध परिषद प्रतिष्ठित इंडोलॉजिस्ट पुरस्कार किसे मिला है? तो इंडोलॉजिस्ट पुरस्कार दोस्तों मिला है जेफरी आर्मस्ट्रॉन्ग को। किसको मिला है? जेफरी आर्मस्ट्रॉन्ग को दोस्तों ये अवार्ड मिला है। कनाडा के विद्वान है जेफरी आर्मस्ट्रॉन्ग, ठीक है, क्लियर है, याद रहेगा। चलिए बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। दोस्तों केंद्रीय मंत्रिमंडल ने भारत में किस फीफा वर्ल्ड कप 2022 की मेजबानी के लिए गारंटी पर हस्ताक्षर करने को मंजूरी दे दी है? तो दोस्तों इस फीफा का अंडर 17 वीमेन्स वाला वर्ल्ड कप भारत में होने वाला है, ठीक है, और जिसमें कि दोस्तों महिलाओं का ये फीफा अंडर 17 बच्चियों का एक तरीके से होगा, जो 11 से 30 अक्टूबर तक होगा। भुवनेश्वर में दोस्तों पहले राउंड के मैच खेले जाएंगे, सेमीफाइनल वाले, क्वार्टर फाइनल वाले गोवा में खेले जाएंगे, और दोस्तों मुंबई में डीवाई पाटिल स्टेडियम में मुंबई में फाइनल होगा, मुंबई में दोस्तों फाइनल होगा, ठीक है। तो भुवनेश्वर के कलिंग स्टेडियम में दोस्तों पिछला हॉकी वर्ल्ड कप भी हुआ था और अगला हॉकी वर्ल्ड कप भी होगा। दोस्तों बर्मिंघम में जो कॉमनवेल्थ गेम है उसमें भारत का पहला पदक किसने जीता है? तो भारत का पहला पदक दोस्तों संकेत महादेव सरगर ने जीता है। पहला गोल्ड मेडल किसने जीता था? मीराबाई चानू ने। लेकिन पहला मेडल किसने जीता था दोस्तों? तो संकेत महादेव सरगर ने जीता था दोस्तों। महाराष्ट्र के सांगली से आते हैं, 55 किलोग्राम भारोत्तोलन में इन्होंने दोस्तों वेट लिफ्टिंग में सिल्वर मेडल जीता था। उन्होंने 248 किलो का वजन उठाया था दोस्तों, मलेशिया के जो है इनको हराया था दोस्तों, ठीक है। मलेशिया ने बस एक किलो इनसे ज़्यादा वजन उठाया, सोचिए। और इनका मैं आपको दिखा दूं तो इनका जो है हाथ भी उसमें फ्रैक्चर हो गया, हाथ भी टूट गया, लेकिन जज्बा ये था कि उसमें भी दोस्तों इन्होंने वजन उठाया, पूरा रखा ताकि फाउल ना हो, भारत के लिए सिल्वर लेके अगर इनका हाथ अगर सही रहता ना तो ये एक ही किलो से तो हारे हैं, बहुत अफसोस हो रहा होगा इनको। कोई बात नहीं, आगे अभी बहुत दिन है, <clears throat> उठा के पटक देंगे, है कि नहीं दोस्तों। बर्मिंघम में कॉमनवेल्थ गेम हो रहा है, भारत का पहला गोल्ड मेडल जो है वो मीराबाई चानू ने जीता है, मीराबाई चानू ने जीता दोस्तों, याद रखिएगा, ठीक है। 49 केजी कैटेगरी में चानू ने दोस्तों 201 किलो उठाया है, 88 केजी, 113 केजी। तो दोस्तों इस तरीके से इन्होंने जो है 201 केजी उठाया है, ठीक है।
अब वो बेचारा जो सिल्वर पाया वो 248 केजी उठाया। निर्मल मिश्रा जी का दोस्तों हाल ही में निधन हो गया, वह क्या थी? तो वह दोस्तों एक सिंगर थी, बंगाली, उड़िया, असमिया भाषा में उन्होंने बहुत सारे गाने गाए थे निर्मल मिश्रा जी ने। दोस्तों पूर्व राष्ट्रपति फिदेल रामोस जी का निधन हो गया है, वह किस देश के राष्ट्रपति थे? तो फिलीपींस के राष्ट्रपति थे। दोस्तों ये लोग कम्युनिस्ट नेता माने जाते हैं, दुनिया में बड़ा इनका नाम होता है। दोस्तों उनके कार्यकाल के दौरान फिलीपींस को एक नवोदित बाघ अर्थव्यवस्था के रूप में मान्यता दी गई थी। Philippines Manila peso, Philippines Manila peso. दोस्तों वेस्ट बंगाल सात नए जिले बनाने जा रही है, इससे वेस्ट बंगाल में कुल कितने जिले हो जाएंगे दोस्तों? तो सात नए जिले बनने से वेस्ट बंगाल में तीस नए जिले बन जाएंगे। तीस नए जिले दोस्तों बन जाएंगे, मतलब तीस टोटल हो जाएंगे। तेईस थे, सात हो गए, तो तीस दोस्तों टोटल जिले हो जाएंगे। दोस्तों निम्नलिखित में से कौन सा वीक हर साल अगस्त के पहले सप्ताह के दौरान एक से सात अगस्त तक मनाया जाता है? तो दोस्तों ये बहुत इंपॉर्टेंट है, world best free feeding week, विश्व स्तनपान जो है दोस्तों सप्ताह ये मनाया जाता है एक से सात अगस्त के बीच में। दोस्तों भारत सरकार ने देश में हर साल किस दिन को मुस्लिम महिला अधिकार दिवस के रूप में मनाया जाना समर्पित किया है? तो दोस्तों ये एक अगस्त को, जिस दिन ट्रिपल तलाक खत्म हुआ था वो दिन दोस्तों महिलाओं का मुस्लिम अधिकार दिवस के रूप में मनाया जाना शुरू किया गया है एक अगस्त को। इसी समय पांच अगस्त को दोस्तों वो वाला फैसला भी आया था जो 370 हटाया गया था, है ना, लागू उसको इकतीस अक्टूबर को किया गया था। तो ये सब अगस्त में ही करते हैं ये लोग। फिर से अगस्त आ गया है, अब देखो पांच अगस्त तक का समय है। भारत सरकार ने देश में मंकी पॉक्स की स्थिति को देखने के लिए एक टास्क फोर्स का गठन किया है। इस टास्क फोर्स के हेड कौन है? इस टास्क फोर्स के हेड है दोस्तों वीके पॉल, नीति आयोग के हैं वीके पॉल। दोस्तों मंकी पॉक्स भारत में बहुत तेजी से फैल सकता है, कम से कम दोस्तों साठ से ज्यादा देशों में फैल चुका है। दोस्तों अंचिता सूली ने बर्मिंघम कॉमनवेल्थ गेम में किस गेम में वेट गोल्ड मेडल जीता है? तो अंचिता सूली ने दोस्तों वेट लिफ्टिंग में जीता। अभी वेट लिफ्टिंग में ही तो सब लोग जीत रहे हैं क्योंकि वेट लिफ्टिंग इन्होंने दोस्तों तीन सौ तेरह किलो उठाया है। सोचो क्यों मालूम है ये लोग ज्यादा उठाते हैं, क्योंकि इनका खुद का वजन भी तो ज्यादा है। उनचास केजी में देखो दो सौ किलो में ही हो गया, लेकिन यहाँ तिहत्तर किलो इनका खुद का वजन है तो इनको ज्यादा उठाना पड़ा। ये एक सौ तैंतालीस केजी और एक सौ सत्तर केजी उठाए, तीन सौ तेरह केजी उठा करके भाई सब गोल्ड लाए हैं। इसलिए भैया अंचिता जी को हल्के में मत लेना। किस देश ने दोस्तों अभी हाल ही में उस देश की अर्थव्यवस्था को सही करने के लिए लीगल टेंडर के रूप में एक सोने का सिक्का जारी किया है? अब वो दोस्तों वहां के सिक्के के रूप में चलेगा, मोसी ओ तुनिया। मोसी ओ तुनिया उसका नाम है दोस्तों। ये किसने शुरू किया है? जिम्बाब्वे।
जिम्बाब्वे दोस्तों जिसके जो है हेड हैं जोको विडोडो, हरारे दोस्तों जिसकी कैपिटल है, और डॉलर से लेकर के रुपया तक वहां की लीगल टेंडर है, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे आप देखिए कि विक्टोरिया फॉल को भी यहाँ पे दर्शाया गया है, ठीक है, विक्टोरिया फॉल को यहाँ पे दर्शाया गया है, ओके। और दोस्तों जो है टोंगा भाषा में उसे मोसी ओ तुनिया कहा जाता है, मोसी ओ तुनिया कहा जाता है, ठीक है, क्लियर है। चलिए बहुत बढ़िया। दोस्तों एक अगस्त को पूरी दुनिया में प्रतिवर्ष किस दिन को मनाने के लिए समर्पित है? तो एक अगस्त को दोस्तों वर्ल्ड लंग कैंसर डे मनाया जाता है। दोस्तों लंग्स को अपने अच्छा रखना चाहिए, क्योंकि कोरोना के समय में लंग इन्फेक्शन की वजह से ही बहुत सारे लोगों की डेथ हुई, सांस लेने में दिक्कत, ये सारी चीजें। अपने लंग्स को हमेशा मजबूत रखिए दोस्तों, कपाल भाती अनुलोम विलोम करते रहिए। दोस्तों वर्ल्ड ब्रेस्ट फीडिंग वीक एक से सात अगस्त तक मनाया जाता है। इस बार वर्ल्ड ब्रेस्ट फीडिंग वीक का दोस्तों थीम इस बार की क्या है? Step up for breast feeding educate and support. Step up for breast feeding educate and support इस बार की थीम है। ओके, क्लियर है, याद रहेगा। दोस्तों किस देश ने बहुराष्ट्रीय शांति अभ्यास एक्सरसाइज खान क्वेस्ट की मेजबानी की है, जिसमें इंडिया भी हिस्सा लिया? दोस्तों ये खान क्वेस्ट दोस्तों मंगोलिया में हुआ है। मंगोलिया के साथ हमारा नोमेडिक एलिफेंट भी होता है दोस्तों, ठीक है। सोलह अन्य देशों ने भी मंगोलिया में भाग लिया। मंगोलिया के राष्ट्रपति उखनागिन खुरेलसुख ने मेज होस्ट के रूप में इस एक्सरसाइज का उद्घाटन किया। भारतीय सेना का प्रतिनिधित्व लद्दाख स्काउट के एक दल के द्वारा किया गया। तो सोलह देशों ने दोस्तों इसमें हिस्सा लिया है। मंगोलिया की कैपिटल उलान बाटर है, टोगरोक यहाँ की करेंसी है दोस्तों, टोगरोक यहाँ की करेंसी है। दोस्तों कैप्टन सुदीप मलिक की कमान में नौसेना डॉकयार्ड में किस भारतीय नौसेना को सेवा मुक्त कर दिया गया? दो दोस्तों आईएनएस गोमती को सेवा मुक्त कर दिया गया है, डी कमीशन कर दिया गया है। दोस्तों कौन सा पहला सिटी है, first smart city in India to receive data from Google EIE? Google के ईआईई से डेटा प्राप्त करने वाला भारत का पहला स्मार्ट शहर कौन सा है? तो दोस्तों ये औरंगाबाद है। ये क्या है भैया? औरंगाबाद है। Aurangabad smart city development corporation के अनुसार गूगल का पर्यावरण अंतर्दृष्टि एक्सप्लोरर डेटा आधिकारिक तौर पर औरंगाबाद में जारी किया गया। यह अनुभव करने वाला औरंगाबाद देश का पहला शहर है। ठीक है, क्लियर है।
ई आई ई को जो है दोस्तों जारी करने वाला। ओके, तो दोस्तों ताबड़तोड़ तरीके से सात बजे एकदम एग्जैक्ट टाइम पर हम लोगों ने करंट अफेयर्स को कंप्लीट कर लिया। जो हम लोग का टारगेट होता है कि सात बजे के पहले इसको कंप्लीट कर लिया जाए। और दोस्तों इतने करंट अफेयर्स मैं जी भर के पढ़ाता हूं जितने करंट अफेयर्स आपको कहीं भी मिल नहीं सकते हैं। तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन जरूर दबा लीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को आप प्रमोट कीजिए कि अगर करंट अफेयर देखना है कि आपका कोई करंट अफेयर ना छूटे और एक घंटे के अंदर हो भी जाए तो दोस्तों आपको पीयूष सर का लेक्चर देखना चाहिए, GA by Piyush sir को सब्सक्राइब कर लेना चाहिए अगर आपको नंबर पाना है और आप चाहते हो कि कोई भी करंट अफेयर आपका नहीं छूटे। वरना तो दस बारह करंट अफेयर लेकर के उसमें स्ट्रेटेजी के घुसा के बाकी लोग तो पढ़ा ही रहे हैं, पढ़ लो, फिर एग्जाम में नहीं आएगा तो फिर सोचना कि ये हम तो रोज पढ़ते थे, ये एग्जाम में करंट अफेयर कहाँ से पूछ रहा है, तो फिर दोस्तों जो है बहुत दिक्कत होगी। तो इसलिए भैया दूसरों के अनुभव से सीख लीजिए, अपना अनुभव लेंगे तो बहुत दिन तक भटकेंगे, बहुत दिन तक भटकेंगे। बात समझ में आ रही है? तो भटकना नहीं है, रेगुलर रहना है और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिए, बताइए लोगों को, GA by Piyush sir channel को सब्सक्राइब करवाइए दोस्तों। यार अब तो हम लोग जो है स्पीड पकड़ रहे हैं और सब्सक्राइब करवा दो तो सात आठ अगस्त के बाद जब उन लोग के प्री खत्म होंगे तो सब धड़ाधड़ फिर अपने पे चलेगा। ठीक है, thank you so much, thank you so much. Bharat Bhushan कह रहे कल का चेक वाला देख लो भाइयों बहनों, चेक देख लो कल का। कल का मैंने आईबीपीएस पीओ फॉर्म भरने के पहले क्या क्या सावधानियां बरतनी है वो बताया, बैंक प्रेफरेंसेस बताए हैं। तो यार सारी चीज़ें को शेयर करो ना अपने दोस्तों के बीच में कि यार देखो फॉर्म भरने के पहले ये ये चीज़ें देख लेना, ये गलती मत करना, ये पीयूष सर ने बताया है। इस तरीके से प्रमोट करो चीज़ों को, क्या दिक्कत है, समझ गए। और सब लोग खूब कमेंट करिए, लाइक करिए, ताकि जो है सजेशंस में जाए वीडियो, है ना, इसको अच्छी रेटिंग दीजिए सभी लोग, सजेशंस में जाए फटाफट। चलो okay, bye bye, take care, खुश रहिए, मस्त रहिए, गॉड ब्लेस you. चलो मैं आज से आप लोगों को इसमें होमवर्क देना शुरू करता हूँ। अब होमवर्क देता था तो आप लोग प्रॉपर कमेंट करते थे ज़्यादा से ज़्यादा। अब मैं होम वैसे तो ओरली देता ही हूँ, लेकिन बहुत कम लोग वहाँ जाते हैं। अब मैं पूरा एकदम लिखित वहाँ पे डाल देता हूँ, ठीक है। चलो ओके, बाय बाय, खुश रहिए, मस्त रहिए।
सोनल बेचारी बोल बोल के थक गई कि सर का सेशन तब सजेशन में जाएगा जब सब लोग हर सेशन में कमेंट। देखो हर सेशन को एक बार खोल दो, हर सेशन को खोल करके एक बार कमेंट जरूर कर दो। हर बार सेशन को ऐसे क्या होगा, एक व्यूज भी काउंट होगा, तो भले ही तुम्हारा पढ़ा हुआ है लेकिन उसे ओपन जरूर कर दो, ठीक है, उसमें जाके कमेंट कर दो, उससे सजेशन में जाएगा ना कम से कम, ठीक है। चलो आज वीकली करंट अफेयर की क्लास 12 बजे होगी, आज banking की नहीं, आज वीकली करंट अफेयर की क्लास होगी, क्योंकि संडे को हम लोग नहीं कर पाए थे भैया की बरसी की वजह से, सुबह 6 बजे किए थे और वो अधूरा रह गया था, तो अभी आज करेंगे, ठीक है। Okay bye.